दोस्तो अब आप लों को birth certificate बनवाने के लिए भटकना नहीं पड़ेगा अब एक नय पोटल से आप काफी आसानी से अपना birth certificate बना सकते हैं और इसमें जो है किसी भी उम्र का ब्यक्ति अपने birth certificate के लिए apply कर सकता है तो आज के इस वीडियो मैं आप लों को पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ किस प्रकार से आप लों को अपने birth certificate के लिए apply करना है चले दोस्तो वीडियो को start करते हैं आप लों को national portal of india government.gov.in इस वाले website पे आजाना है इस website का direct link में आप लों को description में दे दिया है तो उस पर click करके आप इस website पे आ सकते हो यहाँ पे इस portal में आने के बाद दोस्तो आप लों को सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिल जाता है birth certificate का option अगर आपके moil में यह so नहीं हो रहा है तो आप लों को क्या करना है यहाँ पे search का option दिया गया है इस पर आपको click करना है और यहाँ पे birth certificate आप लों को search करना है तो हम यहाँ पे birth certificate लिखते हैं इसके बाद आप लों को simply search के बटन पे click कर देना है इसके बाद दूस्तों जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे सर्च रिजल्ट में आप लोगों को देखने को मिलता है Birth and Death, Audition आप लोग यहाँ पे देख सकते हो तो यहाँ पे सभी state का जो है आप लोगों को देखने को मिल जाएगा जिस भी state में online birth certificate बनाया जाता है वो state का link आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आप जैसे ही birth certificate यहाँ पे सर्च करेंगे तो तो यहाँ पे first में आ गया है इसके लावा आप लोगों को यहाँ पे कई सारे states के देखने को मिल जाएगे ठीक है आप लोग यहाँ पे कई सारे pages हैं आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे आप जो है second page में भी जा सकते हो third page में भी जा सकते हो यहाँ पे आप चेक कर लेना एक बार आपके state का अगर 100 हो रहा है तो online बनना start हो गया है ठीक है यहाँ पे हिमानचल प्रदेश का आप लोग देख पा रहा होगे ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हो इसी प्रकार से आप लोगो हलाकी सभी states का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यहाँ पे आप लोग MP का देख सकते हो यहाँ पे आप लोगो MP e Nagar Palika Portal यह मिल जाता है यहाँ से आप अपना बना सकते हो ठीक है तो हम यहाँ पे किसी भी एक link ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे हम जो है ना first link पर ही क्लिक करते हैं और आप लोगो में दिखाता हो आगे किस परकार से आप लोगों को apply करना है सो यहाँ पे हमने birth and death Odisha State का यहाँ पे हमने portal खोल रखा है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कितने birth certificate जो है issue किये गया है अभी तक online आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ठीक है यहाँ पे आप लोगों को death certificate का भी यहाँ पे option मिल जाता है चोकि आप इसी portal के तुरू आप बना सकते हो ठीक है लेकिन हम अभी फिलहाल birth certificate के उपर हम बात करने वाले हैं तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है सबसे उपर में आप लोगों को यहाँ पे citizen services देखने को मिलता है इस पर आपको click करना है सबसे पहले इसके बाद तुस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एक pop of eyes आएगा choose your location का rural और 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 अप्शन दिया गया है आप एक grammar छेत्र से हैं या फिर आप एक सहरी छेत्र से हैं आप लोगों के हाँ चुनना है तो यहाँ पे हम rural में ही रहने देंगे इसके बाद हम यहाँ पे अपना district choose करेंगे तो यहाँ पे हम एक district choose कर लेते हैं यहाँ पे आप लोगों को location choose करना है यहाँ पे आप click करेंगे इसके बाद अपना location चूज़ कर लेंगे इसके बाद आप लोग का यहाँ पे यह processing होगा यहाँ पे एक important information आएगा जिसे आप लोग को यहाँ पे close कर देना है close करते ही दोस्तों आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलता है online birth services इसमें आप लोग को birth certificates related जो भी services हैं वो आप को नीचे देखने को मिलेंगे और बगल में आप लोग को यहाँ पे online death services भी मिलेंगे लेकिन हम इस पर बात नहीं करेंगे इस वीडियो में ठीक है तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आप लोग को देखने को मिलेगा apply for birth certificate यहाँ पे आप देख सकते हो लेकिन इस पर आप click नहीं करेंगे अभी यहाँ पे आप लोग को जो है correction से related भी यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा अगर आपके birth certificate में कोई correction करना है कोई गलत information है ठीक है तो आप इसे correct भी कर सकते हो यहाँ पे आप लोग को download करने का भी option मिल जाएगा जैसे यह आप लोग apply करेंगे उसके बाद आप लोग का बन जाएगा तो आप लोग download भी कर सकते हो status भी आप लोग यहीं stick कर पाऊगे हलाकि मैं आप लोग को आगे बताऊंगा नीचे आना है आप लोग को और यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा apply for birth and AC इस पर आपको click करना है इसके बाद यहाँ पे यह complete form जो है open हो जाता है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ठीक है इस प्रकार से यह form आप लोग को देखने को मिलेगा सबसे पहले आप लोंको यहाँ पे Applicants Detail आप लोंको भरना होगा तो यहाँ पे आप लोंको अपना Title सबसे पहले सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे हम Title सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे Applicant का First Name यहाँ पे हम भरेंगे ठीक है यहाँ पे हम भर देते हैं यहाँ पे middle name भरेंगे, तो middle name भी हम यहाँ पे भर देते हैं, यहाँ पे हम last name भरेंगे, इसके बाद दोस्तों नीचे आप लों को यहाँ पे gender select करना होगा, ठीक है, आप यहाँ पे click करेंगे, तो आप लों के सामने यहाँ पे male, female का option मिल जाएगा, यहाँ पे हम select कर लेंगे then यहाँ पे care of में आप लों को father या फिर husband दो option मिलता है, तो यहाँ पे हम father का option पे click रहने देंगे, इसके बाद हम यहाँ पे अपने father का first name इंटर करेंगे, इसके बाद यहाँ पे middle name इंटर करेंगे, अगर है तो फिर last name यहाँ पे इंटर करेंगे, ठीक है, इसके बाद इस तो यहाँ पे आप लोगो को, जस्ट आप जैसे ही click करेंगे, तो calendar open हो जाएगा, यहाँ पे आप लोगो click करना है सबसे पहले, ठीक है, यहाँ पे आप click करेंगे, तो आप लोगो को यहाँ पे year choose करने का option आजाता है, तो आपका जो भी birth year है वो आप यहाँ से select करेंगे, ठीक है हम यहाँ पर select कर लेते हैं, उसके बाद month select करने का option आएगा, तो हम यहाँ पर month select कर लेंगे, यहाँ पर हम एक date select कर लेंगे, जो भी हमारा birth date है, ठीक है, तो हम यहाँ पर select कर लेते हैं, इसके बाद यहाँ पर gender select कर और last name यहाँ पे इंटर करना है then उस child का जो mother का नेम है उसका first name यहाँ पे middle name और last name यहाँ पे इंटर करना है ठीक है तो यह आप लोगों को समझ में आ गया इसके बाद यहाँ पे नीचे आप लोगो permanent address डालने का option आ जाता है तो यहाँ पे दो lines दिये गए है ठीक है यहाँ पे first line है यहाँ पे आप देख सकते हो इसके बाद दूसरा line है यह address डालने के लिए एक तीसरा line भी यहाँ पे दिया गया है तो इन तीनो line में ही आप लोगो address को भरना है अगर आप भरना चाहते हो तो first line में ही अपना पूरा address भर सकते हो, यहाँ पे आप लोगं को अपना पूरा address भरना है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे country अल्रेडी यहाँ पे selected है, आप लोग देख सकते हो, state यहाँ पे selected है, district यहाँ पे selected है, pin code आप लोगं को यहाँ पे enter करना है, contact number, moil number जो होता है, आप लोगं को यहाँ पे अपना email इंटर करना है, email अगर आप करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, दरवाइस आप छोड़ भी सकते हैं, इसके बाद place of birth आप लोगं को यहाँ पे select करना होगा, तो यहाँ पे दो option दिया गया है, सबसे पहले, तो आप लोगं को यहाँ पे करेंगे, simply house को पर click करेंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, कुछ areas जो है, block हो जाते हैं, इनमें आप लोगं को भरने की जरुत नहीं है, ठीक है, यह already fill up है पहले से, यहाँ पे आप लोगं को address भरना होगा, again आप जो address पहले भरेते हैं, वही address आप लोगं को यहाँ फरना है, इसके बाद नीचे आपनों को यहाँ पे pin number आपना डाल देना है, यहाँ पे तहसील आपनों को select करना है, यहाँ पे हम click करेंगे, यहाँ पे तहसील के name आ जाते हैं, तो हमारा तहसील हमिया से select करेंगे, then यहाँ पे attach document, यहाँ पे address proof आपनों को एक upload करना होगा, आप अपना आधार कार्ड यहाँ पे upload कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पे आपनों को upload करना है, देना आपनों को ID proof एक upload करना है, जिसमें आप लोग अपना आधार कार्ड अगेन यहाँ पे upload कर सकते हो, इसके बाद एफिडेफिट है अगर आप लोग के पास, अगर आपका अज अपनों को देखने हों मिलता है यहाँ पर आपनों को यहाँ पे इंटर कर देना एक बाद नीचे आप लोग आयेंगे तो यहाँ पर आप लोग को एक टिक लगाने का और यह जो है आपनों का अंडर प्रोसेस में रहेगा कुछ दिनों के लिए इसके बाद यह जो birth certificate है यह आपका issue हो जाएगा ठीक है यहाँ पे आप जैसे submit करेंगे तो आपनों को एक reference number मिल जाएगा एक tracking ID मिल जाएगा उसे आपनों को note कर लेना है या फिर आप इसके insert भी कर सकते हो ठीक है उसे आपनों को note करके रख लेना है अब उसका क्या काम आएगा आगे मां आपको बताता हूँ अब देखे जैसे ही आप submit करेंगे तो आपको एक tracking ID मिल जाएगा वहाँ पे reference number तो यहाँ पे आप फिर से आएगे इसी website पे तो आपनों को यहाँ पे एक option देख करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपनों को birth certificate यहाँ पे birth registration को उपर क्लिक कर देना है यहाँ पे आप लोग जो भी date डाले थे date of birth वो आप लोग को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा इसके बाद यहाँ पे जो application number आप लोग को मिला है जैसे आप submit किये तो वो आपनों को यहाँ पर डालना है, रेजिस्टेशन नमबर आपनों को यहाँ पर डाल देना है, इसके बाद आपनों को यहाँ पर search के बटन पर क्लिक कर देना है, और अगर आप पूरे जो डिटेल आपने भरा है उपर उसे आप रिसेट करना चाहते हो, तो आप लोग reset का बटन भी इस्तमाल में ले सकते हो So I hope दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आप लोग को online ही birth certificate के लिए apply करना है अगर आपको वीडियो पसंद आएद वीडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब चरूर सकेज़ेगा